नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ प्रीति श्रीवास्तव। एक बार फिर स्वागत है आपका अजूबे में। हर देश की अपनी सभ्यता और कानून होते हैं। कुछ कानून देश के लोगों के लिए जीवन को बेहतर बनाने और देश में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन कुछ देशों के कानून इतने अनोखे होते हैं जिनके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ये कानून इतने अजीबोगरीब हैं कि इसे फॉलो करना बहुत मुश्किल है और कभी-कभी तो हंसी भी आती है। जी हाँ, हम आपको बताएंगे दुनिया के 5 अजीबोगरीब कानून के बारे में। तो आइए जानते हैं, शुरू करते हैं। पहला कानून है सोने से पहले नहाना जरूरी। जी हाँ, संयुक्त राज्य अमेरिका में एक छोटा राज्य है जहां बॉस्टन नामक शहर में एक अजीबोगरीब कानून है जिसके तहत आप रात को बिना नहाए बिस्तर पर नहीं जा सकते और साथ ही आप रविवार के दिन नहा नहीं सकते। वहां इस नियम का उल्लंघन करना गैर कानूनी है। ये सुनने में थोड़ा अटपटा है लेकिन सच है। आइए बढ़ते हैं दूसरे कानून की ओर। देर रात टॉयलेट में फ्लश करना गैर कानूनी। स्विट्जरलैंड का ये कानून बेहद अजीबोगरीब है। अगर आप स्विट्जरलैंड में रह रहे हैं तो रात 10 बजे के बाद टॉयलेट में फ्लश करना गैर कानूनी माना जाएगा, फिर भले ही आप अपने घर में ही क्यों ना रह रहे हों। दरअसल टॉयलेट में फ्लश करने के समय आवाज आती है और सरकार इसे ध्वनि प्रदूषण की कैटेगरी में रखती है। शायद इसलिए इस कानून को बनाया गया हो। खैर, हम बढ़ते हैं अपने अगले कानून की ओर, जो है झगड़ा करना। झगड़ा करना गैर कानूनी है। अल्बर्टा एक शहर है जहां चिल्लाना तो दूर गाली देना भी बैन है। यहां कोई किसी से छोटा मोटा झगड़ा भी नहीं कर सकता क्योंकि ये सब यहां गैर कानूनी है। ऐसा क्यों है पता नहीं, लेकिन ये कानून सबको मानना है। वहां के सारे लोग इस कानून को फॉलो करते हैं। अगला कानून है नीले रंग की जींस पर प्रतिबंध। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन अपने देश में अजीबोगरीब कानून बनाने के लिए मशहूर हैं। उन्होंने यहाँ नीले रंग की जींस पर रोक लगा रखी है। पश्चिमी संस्कृति के प्रभाव से बचने के लिए उत्तर कोरिया में इसे प्रतिबंधित किया गया है। आइए जानते हैं अगले कानून के बारे में। विक्स का इस्तेमाल करना जापान में बैन है। एलर्जी या साइंस की दवाएं जिनमें स्यूडोएफेड्रिन नाम का या कोडिन मौजूद है, उनका इस्तेमाल करना देश में बैन है और उन्हें देश में नहीं लाया जाना चाहिए। अगर आप इसे जापान में ले जाते हैं तो शायद आपको जेल भी हो सकती है। कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए अजूबे सिर्फ N27 news पर।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।